टीवी के सबसे खतरनाक रियाल्टी शो खत्रों के खिलारी नौश शुरू हो गया है बता देंकि रोहिशेटी ने अपने शो के पहले एपिसोड में ही दो ऐसी बड़ी गलतियां कर दी हैं जिसे लेकर सोशल मीडिया पर फैंस का गुस्सा फूट पड़ा है दरसल इस शो में बिग बॉस बारा के रनर अप रहे श्री संथ ने भी हिस्सा लिया है पहले एपिसोड में रोहे श्री संथ से कहते हुए नजराएं की वहीं रोहिट की बात सुनकर श्री संथ उनको अपना एक मश्यूर विक्ट्री डांस करके दिखाते हैं अब यहाँ पर सूचने वाली बात यह है कि रोहिट को कैसे पता चला कि श्री संथ बिग बॉस नहीं चीतने वाले हैं बता दें कि खत्रों के सारे एपिसोड को बिग बॉस बारा के शुरू होने से पहले ही शूट का लिया गया था जी हाँ पिछले साल जुलाई में ही सभी कंटेसंस अर्चिंटीना में इस शो की शूटिंग करने पहुंचे थे ऐसे में बात उठाना लाजमी है कि आकर रोहित को कैसे पता चला कि शीरी संथ बिग बॉस जीतने से चुक गए हैं वहीं आप ट्रीटर पर फ्लान जम कर सवाल कर रहे हैं देखे ज़रा कुछ ट्वीट Dear Colors, Please clarify how Shri Santh is in Khatro Ki Khiladi when he just came out of Bigg Boss Bara. When has the shooting happened? Shri Santh was in Bigg Boss house from past 105 days. Then how did he appear in the first day of Khatro Ki Khiladi Bigg Boss Bara? Yo bhaiya, did you watch Khatro Ki Khiladi 9 tonight? How did Rohi Shetty know Shri lost BB12 as he mentioned in the episode since the shooting happened before BB12. Did they went all the way to Argentinia again to shoot the introduction line? This Colors TV has been too fishy lately. So, if you can see, you have to ask a question of fans like this. Well, Khatro Ki Khiladi is already started and this season was very good.